हम लास्ट क्लास में पढ़ रहे थे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 24 थ्योरी का है, तो मैं चाहता हूँ उसका एक रिवीजन भी करा दिया जाए। कोई दिक्कत तो नहीं इसके अंदर? एक रिवीजन करा दिया जाए, थ्योरी का है ना, फॉलोड बाय that फिर हम क्वेश्चंस कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> ओके, तो फटाफट से मुझे बता दो सबसे पहले <clears throat> अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 24 का नाम क्या है? Discontinuing operations. Discontinuing operations क्या है भाई? <clears throat> ये कोई इनफ्रीक्वेंट इवेंट्स होते हैं in entity, but all infrequent events are not DCO. फिर हमने क्या बोला था? <clears throat> DCO has no relation with going concern, क्योंकि गोइंग कंसर्न किसका होता है? एंटिटी का होता है। गोइंग कंसर्न किसका होता है? एंटिटी का। और डीसीओ क्या है? Component of entity. ओ, तो इसका मतलब ये कि हम कोई टुकड़ा बंद करते हैं कि पूरी कंपनी बंद करते हैं, दोनों अलग-अलग बातें हैं। फिर हमने आपके साथ कहा था <clears throat> recognition and measurement concepts are covered by other standards, not covered here by AS 24. तो AS 24 इसके बारे में बात नहीं करता है। <clears throat> फिर हमने आपके साथ एक और भी बात करी थी कि इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। Objectives of accounting standard 24। तो हमने कहा इसके अंदर ऑब्जेक्टिव क्या है? To lay the principles, <clears throat> to make principles of reporting financial information. बताओ किसके बारे में? About DCO, so that users can get knowledge and information about DCO, ताकि लोगों को पता चल सके कि हम कोई काम बंद कर रहे हैं। <clears throat> इस नॉलेज से वो क्या करते हैं? <clears throat> This helps them in predicting future cash flows, <clears throat> earnings. भाई कितने का कैश फ्लो हो जाएगा, कितनी अर्निंग्स हो जाएगी, ये उसका फायदा है। ये सब आपको एमसीक्यू के कंटेक्स्ट में सवाल पूछे जा सकते हैं। फिर हमने आपको बताया था कि आपके स्टैंडर्ड में दिया गया जो मीनिंग है वो क्या है, मीनिंग ऑफ डीसीओ। क्या मैं एक ही शीट में सब कवर करने का प्रयास कर रहा हूं? The answer is yes. <clears throat> तो मुझे ये बताओ डीसीओ का मीनिंग किस में लिखा हुआ था? <clears throat> Given by, given in para 3। <clears throat> तो ये क्या है? It means, तो बताओ जी ये क्या था, फटाफट से बताओ। ये था component of enterprise that pursuant to single plan is being disposed of. Disposed of कैसे? <clears throat> By selling in entirety, piecemeal, demerger and spin-off, or by <clears throat> abandonment, that is termination, यानी ताला लगा दिया। <clears throat> इसमें क्या-क्या मुख्य बातें बताई थी हमने, फटाफट से बताओ। इसमें क्या-क्या मुख्य बातें बताई थी हमने? तो हमने इसके अंदर बताया था कि सिंगल प्लान क्या है। <clears throat> Single plan is decision, या कंपनी की बात करें तो क्या बोर्ड रेजोल्यूशन, <clears throat> To close down component, उस कंपोनेंट को बंद करने का फैसला। इट मस्ट बी, बताओ ये क्या होना चाहिए? It must be time bound and in phased manner. ये टाइम बाउंड भी होना चाहिए और फेज्ड मैनर भी होना चाहिए। And that is major line of business और जियोग्राफिकल सेगमेंट अंडर AS 17। ये क्या होना चाहिए भाई? <clears throat> ये बड़ा सेगमेंट होना चाहिए। <clears throat> Means component should be big, ये बड़ा होना चाहिए। मैंने आपसे कहा <clears throat> generally a reportable segment under AS 17 is big enough, वो बड़ा माना जाता है। वैसे फिर भी <clears throat> if entity does not applies AS 17, तो आप क्या देख लेंगे? देख लेंगे फिर मेजर प्रोडक्ट या सर्विस, जो फिर बड़ा प्रोडक्ट होगा या बड़ी सर्विस होगी उसको अप्लाई कर लेंगे। आपको यहां पर क्या यूज करनी पड़ती है? Best judgement. जनरली ये बताओ कितना होता है, फटाफट से बताओ। जनरली 10% और मोर। किसका 10% और मोर? भाई हो रेवेन्यू का देख लो या एसेट्स का देख लो या प्रॉफिट एंड लॉस का देख लो। इसका मतलब इसे सरलता से क्या बोलेंगे? धंधे का 10%। तो हम उसे कहते हैं इज बिग। इसको हम बे-, बेसिकली बोलते हैं ये बिग है। बाकी फिर भी ये जजमेंट है, उसमें और कुछ नहीं है। <clears throat> फिर हमने आपसे कहा एंड एक और भी कंडीशन है, that can be separated financially and operationally. इसका क्या मतलब हो गया? <clears throat> It means data can be identified about, किस किस के बारे में हमको डेटा आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए। <clears throat> Assets and liabilities attributed to DCO. भाई उस धंधे के एसेट्स और लायबिलिटीज कौन-कौन से हैं हम उसको ढूंढ सकते हैं। <clears throat> Revenue attributed to C DCO, कभी उसका रेवेन्यू कितना है, खर्चे कौन से, <clears throat> ऑपरेटिंग कॉस्ट कौन सी, सारी या मेजर्स, <clears throat> तो हम कहते हैं मोस्टली या मेजर। आप अपने पास मेजर या मोस्टली अपनी ऑपरेटिंग कॉस्ट को भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कहीं पर भी आपको अपना आंसर लिखना पड़ेगा तो ये वाला पैराग्राफ में आपको ये सब बातें लिखनी पड़ेंगी। फिर हमने आपको बताया <clears throat> सावधान, धोखे से बचें, यानी कि sometimes it is not DCO but appears to be DCO. तो हमने उसके लिए आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिए। क्या ये एग्जाम्पल्स आपके पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में छपे हुए हैं? The answer is yes. <clears throat> वो एग्जाम्पल्स कौन-कौन से हैं? <clears throat> ग्रेजुअल डिक्लाइन इन प्रोडक्शन और चेंज इन प्रोडक्ट मिक्स, यानी आप अपने पास अपने प्रोडक्ट्स का क्या कर रहे हैं, थोड़ा मिक्सिंग चेंज कर रहे हैं, उसमें ग्रेजुअल डिक्लाइन ला रहे हैं, अब बंद नहीं कर रहे हैं, थोड़ा कम कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं अपने पास, या <clears throat> shifting of location of component of business, यानी आप उसकी कोई लोकेशन को चेंज कर रहे हैं, या closing down any <clears throat> facility to reduce cost. आप थोड़ा सा काम बाहर से आउटसोर्स करवा रहे हैं, आउटसोर्स करवाना मतलब आपने कहा भाई खुद करेंगे तो महँगा पड़ जाएगा, तो बाहर से किसी से काम करा लेते हैं, तो उसे बोलते हैं आउटसोर्स करवाना। या closing down any product in product line, किसी प्रोडक्ट लाइन में प्रोडक्ट को बंद कर देना, ये भी हमारे पास यहां पर आता है। ये हमने आपके साथ डिस्कस नहीं किया था, मुझे फटाफट से बताना हिंदुस्तान यूनिलीवर के साबुन कौन-कौन से आते हैं? हिंदुस्तान यूनिलीवर के सोप की लाइन मुझे फटाफट से बताओ, हिंदुस्तान यूनिलीवर के सोप की लाइन। ओके, तो बच्चे ने कहा डव, ओके, एक ही आता है कि और भी आते हैं? एक ने कहा लक्स, ओके, और भी कोई आता है? लाइफ बॉय, पियर्स। चलो मेरे ख्याल से इतने हमने लिख दिए। क्या ये बड़े सारे हैं? सौ डेढ़ सौ तो होंगे ही मेरे ख्याल से। सौ डेढ़ सौ के सौ डेढ़ सौ कौन से हैं फटाफट से बताओ। <clears throat> ये सारे के सारे कौन से हैं? ये सारे के सारे एक ही कंपनी के हैं। उसमें से कोई एक प्रोडक्ट बंद हो गया, <clears throat> कोई एक प्रोडक्ट बंद हो गया, मुझे बताओ कौन सा बंद कर दे। कोई एक बंद हो गया, ठीक है, तो एक बंद हो गया तो मैंने कहा मान लो लक्स को बंद कर दिया उन्होंने, बंद हुआ नहीं है ये मैं वैसे ही बोल रहा हूं कि लक्स को उन्होंने बंद कर दिया, तो क्या उन्होंने डिवीजन बंद कर दी है? फटाफट से बताओ, उन्होंने कोई डिवीजन बंद कर दी है? द आंसर इज नो, ऐसा नहीं होता है। <clears throat> तो फिर भी हम इसके अंदर आपको बताते हैं, <clears throat> these can become DCO if additional information proves that para 3 is satisfied. क्या आपको बात समझ में आती है? ये हो सकते हैं डीसीओ, ऐसा नहीं है कि डीसीओ नहीं हो सकते, हो सकते हैं, बट उसके लिए आपको और जानकारी लेनी पड़ेगी। खाली इतना लिखने से आपको पता नहीं चलेगा अपने पास, ठीक है। <clears throat> एक और मैं इसके अंदर आपको एग्जांपल देना चाहता हूं, sale of subsidiary by parent company.
is DCO. ये पॉइंट भी हमने अपने पास रेड पेन से लिखा है, मतलब हमने पिछली क्लास में ये डिस्कस नहीं किया हुआ। भाई अगर मान लो कोई पेरेंट कंपनी है, उस पेरेंट कंपनी ने अपनी सब्सिडरी बेच दी, तो क्या मान लेंगे कि वो सब्सिडरी बेच दी है तो भाई वो बड़ा धंधा है, वो एक कंपोनेंट है, वो एक धंधा है, मेजर लाइन है, उसको डाटा अलग किया जा सकता था। All the conditions get qualified, तो इसे भी डीसीओ बोलते हैं। हालाँकि this example is not needed, फिर भी मैंने कहा आप अपने पास स्टैंडर्ड पढ़ेंगे अगर तो आपको लगेगा हाँ कि ये बात सर ने नहीं बताई, इसलिए मैंने बता दिया आपको। फिर मैंने कहा कि हमारे पास एक घटना होती है जिसका नाम था initial disclosure event. It is trigger point, that is if it occurs, बताओ जी, then only disclosure starts. कुछ याद आ रहा है? ये वो घटना है जिससे एक बार होगा तो ही डिस्क्लोजर चालू होगा, अन्यथा नहीं होगा। Any event which occurs earlier is IDE. दो घटनाएँ लिखूँगा, जो भी जल्दी हो जाएगा वो हम क्या बोल देंगे कि वो हमारा आईडीई है। मुझे फटाफट से दो घटनाएँ बताओ क्या। एंटिटी हैज एंटर्ड इनटू, बताओ जी एंटिटी ने किसमें एंटर कर लिया है? इनटू बाइंडिंग एग्रीमेंट, किसके लिए? For sale of substantial assets. वो अपने सब्सटेंशियल एसेट्स की उसने एग्रीमेंट कर लिया है। दूसरा पॉइंट कौन सा था इसके अंदर? Entity has made detailed formal plan and made announcement showing commitments. क्या साथ में उसने कमिटमेंट भी कर दी है? द आंसर इज वो पूरा बिजनेस बेचेगा नहीं, पूरा नहीं बेटा, सिर्फ सब्सिडरी बेची उसने। इसका नाम हमारे पास रिलायंस की तो 200 सब्सिडरीज हैं, वो एक सब्सिडरी बेच रहा है। ओके, थोड़ा जूम करने को बोल रहे हैं भाई। नेकपाल कहां पर हो? अच्छा, अब पॉइंट उठता है कि सर डिटेल्ड फॉर्मल प्लान क्या होता है? विच Includes information about DCO, period of DCO, locations affected, employees affected, ठीक है, या कितने का प्रोसीड्स मिलेगा, प्रोसीड्स एक्सपेक्टेड ऑन सेल, ये होता है। <clears throat> ये अनाउंसमेंट कहां पर करनी है? ये अनाउंसमेंट करनी है टू स्टेक होल्डर्स, जो कि इन्वॉल्व पर्सन्स हैं उन्हें बताना है, यानी कि कस्टमर्स को बताना है, यानी कि आपने सप्लायर्स को बताना है, आपने एम्प्लॉइज को बताना है, आपने सेबी को बताना है, गवर्नमेंट को बताना है, इनको बताना है आपने। ओके, <clears throat> तो इसमें से कौन सी घटना, which ever is earlier, जो भी पहले हो जाएगी, क्या वही आईडीई है? The answer is yes. तो हमें अपने पास क्या करना पड़ता है फिर? डिस्क्लोजर करना पड़ता है। मुझे बताओ, डिस्क्लोजर भी दो तरह के डिस्कस किए थे हमने। <clears throat> आ, सुखदीप कह रहा है ये अनाउंसमेंट क्या एजीएम में होती है? ना ना ना, प्रेस रिलीज अखबार में निकलवा दी आपने, या सर्कुलर निकाल के आपने सबको को, कोरियर कर दिया, यानी आपने उन पार्टीज को बता दिया, पब्लिक के लिए अखबार में दे दिया, या सेबी को बता दिया, गवर्नमेंट को आपने लेटर से इन्फॉर्म कर दिया, इस तरह से, ठीक है। <clears throat> Disclosure in annual financial statement, और दूसरे क्या है? Disclosure in interim financial statements. तो इंटेरिम बताओ क्या है? इंटेरिम मतलब मध्य अवधि। हाँ आदित्य, गवर्नमेंट मतलब आपके पास जो भी गवर्नमेंट ने चैनल बना रखे हैं, जैसे आपके लिए कंपनीज हैं तो आरओसी का चैनल है, अगर कंपनी नहीं है तो सरकार ने एमएसएमई बना रखा है, ऐसे ना उसने अपने पास पोर्टल्स बना रखे हैं कि आपकी रजिस्ट्रेशन कहां पर हो रखी है, वहां पर आपको बताना पड़ता है। ओके, <clears throat> आशीष कह रहा है सब्सिडरी अगर 10% से कम है तो भी क्या डीसीओ है? आशीष, ये जो एग्जाम्पल है ना, ये हमारे स्टैंडर्ड में लिखा हुआ है एज it is, इसलिए मैंने आपको लिखवा दिया कि एमसीक्यू में आ सकता है। अदरवाइज अगर मैं इसे करूंगा तो इसको भी मैं ये कंडीशन चेक करूंगा। ओके, हाँ वंशिका कह रहे हैं क्या प्लान भी होना चाहिए और अनाउंसमेंट भी? जी, ये एंड लगा हुआ है, ओके, और इनमें और लगा हुआ है, यानी ऊपर वाला हो जाए या नीचे वाले ये दो हो जाए। ओके जी। <clears throat> चलिए, नहीं आपने स्विप लिखना वापस नहीं है, ये आपके पास प्रिंट आउट रहेगा। आपको ना एक पेज में आपको लास्ट डे में रिवीजन का फायदा होगा। क्या आपको होगा कि लास्ट डे में तुरंत रिवीजन हो जाएगी। <clears throat> इन एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, क्या एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में हमने कहा था कि जिस साल में इनिशियल डिस्क्लोजर होता है पहली बार, उस केस में क्या-क्या होगा, और फिर हम बाद में क्या इसकी अपडेशन भी करते हैं? फटाफट से बताओ, क्या बाद में इसकी अपडेशन भी करते हैं? बाद में इसकी अपडेशन भी करते हैं। तो ये बताओ, जब इनिशियल डिस्क्लोजर इवेंट होता है तो हम क्या-क्या बातें डिस्क्लोज करते हैं? हम डिस्क्रिप्शन ऑफ डीसीओ, यानी हम बताते हैं क्या बंद हो रहा है, मेथड ऑफ डिस्पोजल, कैसे बंद हो रहा है, पीरियड ऑफ डिस्पोजल, कितने टाइम में डिस्पोज होगा, एक्सपेक्टेड प्रोसीड्स, कितना पैसा मिलेगा, सेगमेंट्स अफेक्टेड, कौन-कौन से आपके सेगमेंट्स हैं अफेक्टेड बाय डीसीओ, यानी धंधा कौन सा है जो बंद हो रहा है, फिर कौन-कौन से आपके एसेट्स हैं एंड लायबिलिटीज ऑफ डीसीओ, ठीक है, उनका कैरिंग अमाउंट बताना है। कैरिंग अमाउंट मतलब बुक वैल्यू, कि उसकी बुक्स में वैल्यू कितने कितने हैं। क्या आपको अपने पास <clears throat> जो कैश फ्लोज हैं वो भी बताने पड़ेंगे, कैश फ्लोज ऑफ डीसीओ, ये कैश फ्लो में बताने पड़ते हैं इन कैश फ्लो स्टेटमेंट। क्या आपको अपना प्री टैक्स प्रॉफिट और लॉस भी डिस्क्लोज करना पड़ेगा इन पी एंड एल। यहां हमने बताया था प्री टैक्स प्रॉफिट के अलावा आपको अपने पास ना ये भी बताना पड़ता है कि टैक्स कितना है और उसके ऊपर कितना कितना प्रॉफिट है हमारे पास, ठीक है। <clears throat> फिर क्या आपको अपना रेवेन्यू कॉस्ट्स ऑफ डीसीओ ये भी बताना पड़ता है। क्या आपको गेन और loss on sale of assets ये भी बताना पड़ता है। द आंसर इज यस। ये दो डिस्क्लोजर जो होते हैं वो किस में होते हैं? In financial statement.
यानी ये प्रॉफिट एंड लॉस में या कैश फ्लो में होते हैं। बाकी सबको हम कहाँ दिखाते हैं? बाकी सबका हम नोट बताते हैं। जब अपडेशन की बारी आई तो हम अपडेशन में क्या बताते हैं? गेन और loss on sale of assets and its expected timings, कि आपको कब तक उसका पैसा मिल जाएगा। <clears throat> जो इंटरिम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होते हैं इसमें भी आप दो रिपोर्ट्स देते हैं। कौन कौन सी देते हैं? एक्टिविटीज इन डीसीओ सिंस, कब से बतानी है activities? In since in most recent financial statement. और आपको क्या बताना है? आपको बताना है expected changes in cash flows और टाइमिंग ऑफ कैश फ्लोज। ठीक है, तो आपको अपने पास ये सब बातें बताना है। <clears throat> रोहित, सब्सिडरी वाला पॉइंट आपके Exam में आएगा तो डीसीओ मानेंगे, लेकिन अगर आप रियल लाइफ की बात करेंगे तो ये डीसीओ में चेक करना पड़ेगा हमको, बट आपके पास अगर आएगा तो आप इसे मानेंगे। <clears throat> अच्छा, हमारे पास इस मुद्दे के ऊपर <clears throat> रेड पेन से लिखे, यहां पर हमारे पास है जी क्वेश्चन नंबर 13 जो कि इस पॉइंट का है। फिर इस पर है जी क्वेश्चन नंबर 14, ठीक है। फिर इसके अलावा इसके मीनिंग पर है जी क्वेश्चन नंबर 15, और इसके डिस्क्लोजर पर भी है 15, लेकिन वो मैं नहीं लिख रहा। और प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी है, तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन कौन सा हो गया? तो ये लो प्रैक्टिकल क्वेश्चन, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 12, ये आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर 18 भी आपके पास यहां पर पूछा हुआ है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। 19वां डिस्क्लोजर में पूछा हुआ है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और 20वां भी डिस्क्लोजर का है। क्या इससे आपको एक हैंडी जानकारी मिल गई कि इंस्टीट्यूट कौन से सवाल पूछ रहा है? <clears throat> तो ये जो मैंने क्वेश्चन नंबर्स लिखे हैं ये आपकी मदद करेंगे कि आपको कोई दिक्कत ना रहे। थोड़ा सा एक बार जूम आउट करके दिखा दो। इसका मतलब आपके पास ये कुल मिलाकर के टॉपिक था और कोई टॉपिक इसमें नहीं है। <clears throat> रील हम जो यहाँ देखेंगे most recent annual financial statements देखेंगे, जो तरोताजा एनुअल स्टेटमेंट्स हैं। ओके, गौरव कह रहा है टाइमिंग ऑफ कैश फ्लो क्या होता है? टाइमिंग ऑफ कैश फ्लो का मतलब होता है कि आपको वो कैश फ्लो कब मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये लीजिए, <clears throat> अब आपको Exam से पहले क्या पढ़ के जाना है मुझे फटाफट से बताओ। ठीक Exam से पहले क्या पढ़ना है? <clears throat> Exam से ठीक पहले ये पढ़कर जाना है, ठीक है। और वैसे क्या इससे भी ज्यादा पढ़ना चाहें तो हमने क्लास में भी पॉइंट्स लिखवा रखे हैं, उससे भी ज्यादा।